हेलो दोस्तों, स्टोरी Education में आपका स्वागत है। आज हम L T T G T P G T शिक्षक भर्ती के परीक्षार्थियों के लिए अंग्रेज़ी यानी इंग्लिश प्रीवियस ईयर पेपर का Part-9 लेकर आए हैं और इसमें हमने सारे वही क्वेश्चन कंपाइल करें जो पिछले 10 वर्षों से सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। तो चलिए बिना देर करे हम स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो दोस्तों आज का क्वेश्चन नंबर 1 जो है वो इडियम बेस्ड क्वेश्चन है। सबसे पहले हमने इडियम बेस्ड क्वेश्चन ही जो है वो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहला जो इडियम है आपको इसका मीनिंग बताना है। इडियम का मतलब होता है मुहावरे। इडियम है टू बेल द कैट। तो इसमें चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, to take lead in danger, to tie bell to cat's neck, to be alert of the enemy या to make noise. To bell the cat इसका मतलब होता है कि कोई भी डेंज-, जितना भी, अ, अ, डेयरिंग काम होता है यानी जिसमें बहुत ज़्यादा डेंजर होता है वो करना या उसमें आगे रहना। तो इसका ऑप्शन नंबर 1 जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी to take lead in danger. Next question की ओर आते हैं, to fly off the handle. To fly off the handle, इसमें चार ऑप्शन आपको गिवन है, to break something, to be indifferent, to act foolishly, to get into a rage and lose self control. तो फ्लाई ऑफ द हैंडल का मतलब हम ये इडियम कभी यूज़ करते हैं, हम ये इडियम तभी यूज़ करते हैं दोस्तों जब कोई इंसान बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है और वो अपना सेल्फ कंट्रोल जो होता है उस गुस्से में खो देता है। तो, अ, इसका जो ऑप्शन नंबर 4 जो है वो इसका करेक्ट आंसर है दोस्तों, to get into a rage. Rage का मतलब होता है गुस्सा होना, अ, एंड लूज सेल्फ कंट्रोल। तो ऑप्शन नंबर 4 जो है दोस्तों इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। आप इसको खुद भी सॉल्व करके खुद भी अपना आंसर सोच सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है fair and square, successful. Second option आपको दे रखा है ऑनेस्ट मीन्स, थर्ड दे रखा है ऑनेस्ट और फोर्थ दे रखा है वर्दी। तो इसमें आपको क्या लगता है कि कौन सा इसका आंसर होगा? फेयर एंड स्क्वायर का सक्सेसफुल होगा, ऑनेस्ट मीन्स होगा, ऑनेस्ट होगा या वर्दी होगा। तो आई होप आपने अभी तक सोच लिया होगा। इसका वैसे जो ऑप्शन नंबर 3 है ऑनेस्ट, वो इसका करेक्ट आंसर है। फेयर एंड स्क्वायर इसको ज़्यादातर हम इस तरीके से भी यूज़ करते हैं, the policy is the fair and square policy, यानी ये जो पॉलिसी है वो बहुत ही ऑनेस्ट पॉलिसी है इस तरीके से। या he is fair and square in speaking, यानी वो बहुत ज़्यादा ऑनेस्ट है बात करने में।
<clears throat> तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं, to cut a sorry figure, इस इडियम का मीनिंग क्या होगा? A nominal head, to fight to a finish, to be ridiculed, to struggle. To cut a sorry figure, इसका मीनिंग क्या होगा? सबसे पहले हम बात करते हैं, कट अ सॉरी फिगर का मतलब होता है कोई भी ज़्यादा हास्यप्रद होना किसी चीज़ का, या, या किसी चीज़ को देखकर बहुत ज़्यादा आपको लगे कि आपको बहुत ज़्यादा हंसी आ रही है, तो इसका ऑप्शन नंबर थ्री जो है to be ridiculed correct answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं, फ्लैश एंड ब्लड, इसका मीनिंग क्या होता है? फ्लैश एंड ब्लड का मीनिंग क्या होता है? <clears throat> Human nature, warning in life, at the top speed. तो फ्लैश एंड ब्लड सुनने में थोड़ा सा नेगेटिव सेंटेंस लगता है, नेगेटिव ईडियम लगता है, लेकिन ये ईडियम जो है वो बिल्कुल भी नेगेटिव नहीं है। फ्लैश एंड ब्लड, इसका मीनिंग जो होता है वो होता है ह्यूमन नेचर, यानी इंसान का बिहेवियर, उसको ही हम ईडियम बोलते हैं फ्लैश एंड ब्लड। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन इसका जो है दोस्तों वो बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको दे रखा है, आपको वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का एक पार्ट दिया है। आपसे पूछा गया है कि टू मच ऑफिशियल फॉर्मेलिटी इसको क्या कहते हैं। मैं आपको बताता जा रहा हूँ, ये वन वर्ड सब्सटीट्यूशन का पार्ट है, इससे पहले हम ईडियम कर रहे थे। टू मच ऑफिशियल फॉर्मेलिटी इसको हम क्या कहते हैं? डिलेड, ऑफिशियसनेस, फॉर्मेलिटी या रेड टेपिज्म। तो जब बहुत ज़्यादा ऑफिशियल फॉर्मेलिटी होती है तो हम, हम उसको एक वर्ड से जानते हैं, उसको हम कहते हैं रेड टेपिज्म, यानी ऑप्शन नंबर फोर जो है वो इसका करेक्ट आंसर है रेड टेपिज्म। इसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा ऑफिशियल फॉर्मेलिटी होना किसी चीज़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है स्पीच मेड विदाउट प्रिपरेशन, यानी ऐसी स्पीच जो आप बिना प्रिपरेशन के बना देते हो या कह देते हो। तो मान लेते हैं आप किसी जगह पे गए और आपने बिना किसी प्रिपरेशन के आप किसी क्लास में पढ़ाने के लिए गए हैं, आपकी नौकरी लगी है और आप बिना किसी प्रिपरेशन के आपने कोई भी स्पीच या किसी भी टॉपिक के ऊपर आपने बोलना शुरू करा, तो उस स्पीच को कहते क्या हैं? सबसे पहले हम बात करते हैं तो उस स्पीच को क्या कहेंगे? प्रिपेयर्ड कहेंगे, जो कि बिल्कुल गलत होगा। डिबेट, डिबेट का मतलब होता है दो आदमियों के बीच में किसी चीज़ के ऊपर वार्तालाप होना। इलोक्यूजन या एक्सटेम्पोर, तो इसका जो आंसर होता है वो होता है एक्सटेम्पोर। एक्सटेम्पोर का मतलब होता है ऐसी स्पीच जो आपने बिना प्रिपरेशन के बनाई हो या कही हो। नेक्स्ट आते हैं a cure for all disease. हर आ, डिजीज़ के लिए जो एक दवा होती है उसको हम क्या कहते हैं, या हर मर्ज़ की दवा अगर हिंदी में बताऊं तो इसको हम क्या कहते हैं? पैनेसिया, क्योर, एंटीबायोटिक या रेमेडी। तो इसका जो ऑप्शन नंबर जो दोस्तों वन है वो इसका करेक्ट आंसर होगा, पैनेसिया हम उसको कहते हैं, a cure for all disease. Next आ जाते हैं, one who lives among strangers, recluse उसको हम क्या कहते हैं? One who lives among strangers यानी जो अजनबियों के बीच में रहता है उसको हम क्या कहते हैं? रिक्लूज कहते हैं, एलियन कहते हैं, स्टोइक कहते हैं या रिक्लूज, एलियन, स्टोइक या रस्टिक। तो जो अजनबियों के बीच में रहता है उसको हम सीधा सीधा हम बात करें उसको हम कहते हैं एलियन, यानी ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आ जाते हैं। <clears throat> A place for keeping bees, मधुमक्खियों को रखने के लिए या मक्खियों को रखने के लिए जो प्लेस होता है, जैसे आप शहद खाते होंगे, मक्खियों का शहद जो खाते हैं आप मधुमक्खियों का, तो वो मधुमक्खियाँ जो होती हैं वो पाली जाती हैं, तो किस जगह पे पाली जाती हैं उस जगह को कहते क्या हैं, आपसे ये पूछा गया है। एवियरी कहते हैं, केज कहते हैं, एपियरी कहते हैं या नेस्ट कहते हैं। तो जहाँ पे मधुमक्खियाँ पाली जाती हैं उसको हम कहते हैं एपियरी। एवियरी वो होता है जहाँ पे हम चिड़िया पालते हैं। केज जिसमें कोई भी जानवर को रखा जाता है, नेस्ट जिसमें किसी भी चिड़िया को या किसी का घोंसला, हम घोंसला बोलते हैं इसको हिंदी में, तो वो छोटी चीज़ होती है नेस्ट जो होती है। तो एपियरी जो है वो इसका करेक्ट आंसर है जहाँ पे मधुमक्खियों को रखा जाता है, ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाते हैं, आपको बोला है मोस्ट अप्रोप्रिएट प्रपोजिशन आपको ब्लैंक जो आपको यहाँ पे दिख रहा है इसमें फिल करनी है। तो ब्लैंक स्पेस जो आपको दिख रहा है इसमें मोस्ट अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन आपको फिल फिल करनी है। अ गुड जज नेवर ग्रॉप्स डैश द कंक्लूजन, तो अ गुड जज never gropes for the conclusion इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट आ जाते हैं, let this be example dash the trouble maker, for, about, against, to. Let this be example to the trouble maker, इसका that means option number four इसका करेक्ट आंसर होगा to. I am angry with him dash his carelessness, at, in, for, of. तो आपको क्या लगता है एंग्री विद हिम एट लगेगा, at his carelessness, in his carelessness लगेगा, फॉर लगेगा या ऑफ लगेगा? तो ऑप्शन नंबर वन मैं आपको बता देता हूँ इसका करेक्ट आंसर है I am angry with him at his carelessness होता है, इन नहीं होता, फॉर नहीं होता और ऑफ भी नहीं होता। तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो इसका करेक्ट आंसर है। चलिए Keep clear dash wicked boys, first of, from, at या ऑल्टर। तो कीप क्लियर यानी किससे दूर रहो, बुरे लड़कों से दूर रहो। तो यहाँ पे क्या लगेगा, ऑफ विक्ड बॉय। फ्रॉम नहीं लगेगा, एट नहीं लगेगा, आफ्टर भी नहीं लगेगा, ठीक है। तो keep clear of wicked boys. ज़्यादातर बच्चे सोच रहे होंगे कि फ्रॉम क्यों नहीं लगेगा, फ्रॉम क्योंकि कीप क्लियर का मतलब ही फ्रॉम होता है एक तरह से, तो ऑफ इसके साथ में प्रीपोजिशन फॉलो होती है हर बार। तो इसका ऑप्शन नंबर वन जो है वो इसका करेक्ट आंसर होगा। Ham has no control dash his temper, तो ओवर हिज टेम्पर इसका करेक्ट आंसर है। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। Complete the sentence by correctly filling the blanks. आपको एक सेंटेंस दे रखा है, आपको इसमें करेक्ट वर्ड फिल करना है इस बार। It was difficult to see through dash of the headlight at the cars, brilliance, dazzle, brightness, shine. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा डेजल। डेजल का मतलब क्या होता है, इसके ऊपर बात कर लेते हैं। इसका मतलब होता है to be wilder with excess of light. चलिए दोस्तों, आज के लिए जो है वो इतना ही हम करते हैं। इसके आगे का हम आपको नेक्स्ट वीडियो में कराएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।